मुई की सुरूआत में हम किसी होस्पिटल में एक आदमी को चलते वे देखते हैं जिसका नाम कार्नेलिस होता है वो एक मौस्ष्री में जाता है जहां पर बहुत सारी डेड़ बोडी बड़ी बड़ी होई थी उनी में से एक जैन नाम की यंग लड़की की डैड बोडी होती है जिसको देखकर कार्नेलिस की नियत बेगर जाती है और वो उस डैड बोडी के साथ करने लगता है तब अचानक से वो दर्द से करा हुटता है क्योंकि उसकी बोडी से बलड आने लगा था अब हम एक घर को देखते हैं जिसमें एक लेडी डिनर पका रही थी जो कि कार्नेलिस की वाइप होती है और वो बार बार उसे खाना खाने के लिए बुला रही थी लेकिन कार्नेलिस अपने बैड पर पड़ा दर्द से रो रहा होता है और उसकी बोड़ी भी खाली पड़ने लगती है बहुत देर बाद भी जब कार्नेलिस नहीं आता है तो उसकी वाइप उससे बुलाने के लिए जाती है तब वो देखते हैं कि कार्नेलिस पागलो की तरह अपने बैड पर ही टोलेट करने लगा है जब वो उससे रोकते हैं तो वो उससे पर भी टोलेट करने लगता है तब हम देखते हैं कि उसका फेस किसी जॉंबी की तरह हो चुका है और अब वो अपनी वाइप पर अठेक कर देता है और उसके साथ बहुती बूरी तरीके से करने लगता है लेकिन किसी तरह वो उसे पीट कर रूम से बाहर आती है और कीचन से एक नाइप लेकर कारनेलिस के उपर मारती है जिसे वो घायल होकर नीचे गिर जाता है और जब वो कन्फरम करने के लिए उसके पास आती है तो अचानक से कारनेलिस उसके प्राइवेट पार्ट में हाट डालकर उसका मास बहार निकालेता है और उसे खाने लगता है जिससे वो लेड़ी वहीं पर मर जाती है अब कारनेलिस अपना चाक को बहार निकालता है और खड़ा होकर घर से बहार आकर जंगल के और निकल जाता अब हम एक गाड़ी को सड़क पर चलते वे देखते हैं तब ही अचानक से गाड़ी के सामने कोई आ जाता है जिसकी वजह से वो गाड़ी आउट कंट्रोल होकर पेड़ से जाटकराती हैं उस गाड़ी में दो आदमी होते हैं उनमें से एक कहता है कि क्या वो कोई भालू था लेकिन दूसरा आदमी कहता है कि मुझे लगता है कि वो कोई इंसान था तब ही उनकी नीचे से कुछ आवा जाती हैं और हम देखते हैं कि कारणेलिस गाड़ी के पीछे से निकलकर जंगल की ओर जाने लगता हैं मगर तब ही वो आदमी गाड़ी रिवेस लेता हैं जिसकी वजह से कार्निल इस गाड़ी की ट्रोली में गिर जाता है अब वो दोनों इस चीज पर ध्यान नहीं देते हैं और वहां से निकल जाते हैं अगले दिन हमें एक क्लास को देखते हैं जिसमें एक टीचर बचों को पढ़ा रहे थी उस क्लास में कुछ फ्रेंड्स होते हैं जिन में क्रिश्टन और उसकी फ्रेंड केरी और उसका बॉइफ्रेंड फ्रेडी और जैसन जो की क्रिश्टन का कजिन होता है और ब्रॉकलिन और उसकी गर्फ्रेंड समीरा होती है उन सभी का एक फ्रेंड सरकिल होता है और इस विकेंड वो सभी बीच पर एंजोई करने के लिए जाने का प्लान करते हैं तब ही बाहर एक गाड़ी आती हैं जिसमें पामेला का बोईफ्रेंड ड्रक होता है जो कि उसे बाहर बुलाता है इसलिए पामेला टीचर से वासरूम का बहाना बना कर बहार जाती हैं और ड्रक के साथ वहां से चली जाती हैं अब स्कूल की छूटी होने पर समीरा क्रिष्टन से बीच पर चलने से मना कर देती हैं इसलिए बाखी सभी लोग समीरा के बिना ही जाने का डिसीजन लेते हैं दूसरी और एक डाक या जंगल में चलते वे उस जगे पर जाता है जहाँ पर लाश्ट नाइट उस गाड़ी का एक्सिडेंट हुआ था उसे वहाँ पर कुछ लेटर मिलते हैं जिने लेकर वो पास में बने कार्नेलिस के घर जाता है जहाँ पर वो दर्वाजा नौक करता है लेकिन उसे कोई रिप्लाई नहीं मिलता इसलिए वो विंडोस से अंधर ज्ठाने की कूसिस करता है तबी कोई अंदर से उसे पंच करता है, जिससे वो वहीं पर नीचे गे जाता है, उसे मारने वाली कोई और नहीं बलकि कारनेलिस की वाइप होती है, जो अब वहां से बाहर निकल कर जंगल के और चली जाती है, दूसरी और पामेला और डरक एक फ्यूल इस्टेसन पर जाते ह उन दोनों में से एक आदमी पेमेंट करने के लिए इस्टोर में जाता है, तब वो वहां से कुछ बीयर बोटल्स चुरा लेता है, मैनेजर को इसके बार में पता चलता तब तक वो दोनों वहां से निकल जाते हैं, अब हम कारनेलिस को देखते हैं जो कि उस गाड़ी के आते हैं, वो पांच लोगी होते हैं क्योंकि समीरा उनके साथ नहीं चलती हैं, अब वो सब भी उसी गेस इस्टेसन पर रुपते हैं जहां पर कारनेलिस आया था, ब्रॉकलिन को छोड़कर सबी लोग श्टोर में आते हैं, जहां पर कृष्टन उस ओल लेड़ी से वासरू फिलावा था, उसे बहुत तेज लगी थी, इसलिए ना चाकर भी उसे उस गंदगी पर बेट कर टॉयलेट करनी पड़ती हैं, अब वो सबी फिर से अपने सफर पर निकल जाते हैं, तब ही केरी को उल्टी होने लगती हैं इसलिए फ्रेडी गाड़ी रोगता हैं, तब हम क वाइरस की सुरुआ जैन की डैड बोडी से होती हैं, और उसके बाद कार्नेलिस से होते हुए आगे फिलने लगता हैं, वो डा कि अब उस लेडी के साथ करने लगता हैं, जिससे वो भी इस वाइरस से इंफेक्टेड हो जाती हैं, कैरी और उसके सबी फ्रेंड्स हाईवे के लिए जाते हैं, और दो रूम से बुक कराते हैं, अब सभी अपना लगेज लेकर मोटेल में चले जाते हैं, लेकिन जैसन कुछ दिर तक कार में ही रुपता हैं, क्योंकि उन्होंने दो ही रूम ले थे, इसलिए फ्रेड्डी के साथ कुछ एंजोई करने के लिए उसे ब वो अपना सर डश्ट बीन पर पीटता है, जिसे बेहुस होकर वहीं पर गिर जाता है, जैसन गाड़ी में बैठा अकेले ठक जाता है, तब ही वो अल्डेडी वहाँ पर आती हैं, लेकिन किसी तरह वो भागते हुए रूम में चला जाता है, जहां पर वो केरी को इसके बार दूसरी और ड्रग पामिला को छोड़कर बाहर जाने लगता है, क्योंकि वो उसके साथ चीट कर रही थी, पामिला उसे वापस आने के लिए कहती हैं, लेकिन तब ही वहाँ पर कारनेलिस आ जाता है, और वो उसे बूरी तरह से काट देता है, जिससे वो भी वाइरस से जिसकी सारी लाइट्स आप होती हैं, क्योंकि कैरी वहाँ पर तोड़ फोड़ करके जा चुकी थी, बेड़ पर जैसन बेहुस पड़ावा था, लेकिन फ्रेड़ी को लगता है कि वो कैरी है, इसलिए वो उसके साथ इंटरकॉस करने लगता है, लेकिन जब वो लाइट्स जिससे उसे करंट देता है, जिससे वो बेहुस होकर उसी पर गिर जाती है, दूसरे रूम में ब्रॉकलिन और क्रिश्टन होता है, जिनमें क्रिश्टन ड्रिंक लाने के लिए बहाँ जाती है, जहां पर उसे ड्रक मिलता है, और उन दोनों में काफी सारी बाते होती है, परण तो फिर से खड़ी हो जाती हैं इसलिए वो दोनों डरकर वहां से भागते वे गाड़ी में जाकर बैठते हैं लेकिन कैरी भी उनके पीछे आ जाती है तब डरक उसे सूट करके मार देता है अब क्रिश्टन पुलीस को कॉल करके उन्हें हेल्प के लिए बुलाती है और डर्क अपनी गाड़ी की चाबी ढूनता है तब वो उसे अपनी गाड़ी के नीचे दिखती है और वो उसे निकालने की कोजिस करता है लेकिन तब ही पीछे कानेलिस खड़ा हो जाता है और वो डर्क को घसीटने लगता है इसलिए क्रिश्टन उसकी हेल्प के लिए गन उठाती है लेकिन तब ही कैरी उसे पकड़ कर उस पर आटैक कर देती है तब तक डर्क कानेलिस को पीट कर घायल कर देता है और वो कैरी को भी सूट कर देता है जिससे वो दोनों बच आते हैं मगर कैरी एक बार फिर से खड़ी हो जाती है इसलिए वो दोनों भागते वे ब्रॉकलिन के रूम में चले जाते हैं ब्रॉकलिन जो कि अबी तके इन सबसे अंजान होता है इसलिए वो उनकी बात पर यकिन नहीं करता तब डर्क उसे खुदी देखने के लिए कहता है और जब वो विंडोस से बाहर देखता है तो वो कैरी को देखकर डर जाता है दूसरी और फ्रेडी अभी भी अपने आपको जेसन से डिस्कनेक्ट करने की कोसिस कर रहा होता है लेकिन उसी वक्त वहाँ पर एक पुलीस ओफिसर आ जाता है जो सबसे पहले उसी के रूम को नौक करता है इसलिए फ्रेडी बलर्डी चादर को छिपा कर जेसन के साथ बैड पर लेड जाता है वो आफिसर अंदर आता है और फ्रेडी से पोचता है कि क्या तुमने यहाँ पर चिलाने की कोई आवाज सुनी है तब फ्रेडी कहता है कि ऐसा तु यहाँ पर कुछ भी नहीं हुआ इसलिए वो आफिसर रूम से बहार चला जाता है दूसरी और डर्क क्रिश्टन और ब्रॉकलेन रूम से बहार निकलते हैं तब वो पुलिस ओफिसर उन पर गन तान देता है क्रिश्टन उसे समझाने की कोईसिस करती है कि मैंने ही तुमें कॉल किया था और कुछ जॉंबी हमें मारने की कोईसिस कर रहे हैं लेकिन वो ओफिसर उन पर यकिन नहीं करता तब जाता है दिर्क ओफिसर को पीछे मुड़ने के लिए कहता है और तबी वो देखता है कि कार्फिसर मैंश्टरबेट करती हुए उसकी और आरा है और अचनक से वो बहुत सारा इस फ़र्म रिलेज करता है जिससे वो आफिसर जल जाता है और ये देकर वो तीनों वहाँ से भाग जाते हैं फ्रेडी अभी भी खुद को फ्री करने की कोसिस कर रहा होता है तबी जैसन को होस आ जाता है जोंकि अभी एक जॉंबी बन चुका था इसलिए वो रूम से बहा जाने लगता है लेकिन फ्रेडी अभी भी उससे गनेक्टेड था इसलिए वो डॉर में अटक जाता है और जैसन की ज़्यादा ताकत लगाने से फ्रेडी मिडल से तूट कर मर जाता है दूसरी और वो तीनों भागतेवे गाड़ी के पास आते हैं तब ही वो अल लेडी वहाँ पर आ जाती है जो ब्रॉकलिन को अपने प्राइवेट पार्ट की मल्च से खाने लगती है उसी वक्त डॉर्क उससे सूट कर देता है जिससे वो ब्रॉकलिन को छोड़ देती है तब हम देखते हैं कि उसका चहरा पूरी तरह से जल चुका था अब डर्क क्रिश्टन को वहाँ से भगा देता है और खुद भागतेवे पामेला की रूमे जाता है और वो पामेला को मरावत देखकर बहुत दुकी होता है तब ही पीचे से कैरी उस पर अटेक कर देती है लेकिन वो उसे बार बार पिटता है जिससे वो घाइल हो जाती है और डर्क ठक कर वहाँ पर बेट जाता है तब ही कैरी अपने प्राइवेट पार्ट से एक एलियन हैंड निकालती है जिसे वो डर्क के गले में डार कर अपने पास खिश लेती है और उसे मारने की कोसिस करती है लेकिन डर्क उसे हैंड को अपने दातों से काट देता है और फ्री होकर उसे सूट कर देता है दूसरी और क्रिश्टन भागते वे जाती है तभी उसके सामने वो मेल मेन आ जाता है जो उस पर अटेक कर देता है लेकिन तभी पीछे से मैनेजर उसे पीट कर बेहुस कर देता है क्रिश्टन मैनेजर को थेंक्यू कहती है लेकिन तबी वो उसे भी पीट कर बेहुस कर देता है दूसरी और पामेला डर्ग पर अटेक करती है लेकिन वो उसे भी सूट करके मार देता है और अपने हाथ में धोकर जब बहार याने लगता है तबी मैनेजर उसे भी पीटकर बेहुस कर देता है जब उन दोनों को हुच आता है तो वो अपने आपको बंदवा पाते हैं जिनके सामने मैनेजर बैटावा था अब वो एक आदमी का काट कर उसे खाने लगता है जिसके साथ एक लेडी और मास्क लगाएवी लड़का भी होता है असल में वो लोग कैनिबल होता है इसलिए अब मैनेजर फ्रेस मेट के लिए डर्क का हाथ काटने लगता है लेकिन तभी वहाँ पर कारनेलिस आ जाता है जो आते ही सबसे पहले उस मैनेजर को मार देता है तभी क्रिश्टन के हाथ खुल जाता है और उसे एक गन मिल जाती है जिससे वो कारनेलिस को सूट करती है और वो नीचे गिर जाता है अब डर्क और कृष्टन वहां से निकल कर भाग जाते हैं और गाड़ी में बैटकर निकलने लगते हैं लेकिन तभी जैसन डर्क पर अटेक कर देता हैं और वो उसे गाड़ी से बाहर खिंच कर मानने लगता हैं तभी डर्क एक इस्टिक से पीट कर उसे घायल कर देता हैं व में क्रिश्टन बाहा निकल कर डर्क के पास आकर उसे थैंक्यू कहती हैं और अब वो दोनो किस करते हैं मगर तब ये डर्क देखता हैं कि क्रिश्टन भी किसी वायरस से infected हो चुकी हैं क्रिश्टन ये देखकर डर जाती हैं और डर्क को जोंबी बन रहे है अब डरक वहां से जाने लगता है तब वो पोच्टांगे तुम कहां पर जा रही हो तब डरक बताता है कि मैं सौट की और जा रहा हूँ, जहां पर मेरी फैमली रहती है तब वो कहतें कि अब कोई भी जगे इस वारे से नहीं बची हैं तुम्हें साउथ की और नहीं जाना चाहिए क्योंकि वहां पर ये वारे सबसे ज़्यादा फेलावा हैं तब डर कहता हैं कि तुम मुझे मसिकाओ मैं खुद ही अपने आप में एक डेविल हूँ तब ही एक ट्रक उसे हिट कर देता और वो मर जाता हैं इसी के साथ ये मुवी यहीं पर एंड हो जाती हैं तो दोस्तों आपको ये कहानी कैसे लगे नीचे कमेंट करके जरू बताना और इसी तरी के कहानियों के डेली डोस के ल कुलना बूलना